कई Velok वो भी दमगीए जैसे हचानवमम करकी जैसे ज daytime संधा ze Epic जैसे च्लादिवाथ की किरिटी गुफदैस्टी Libre लता हुआ है व्हाhet कि और अर्थिक साहथा करते चैन आणन्दूरल्न काडियों को फिर म करता है गिरिदी में खंबव पर आवार साधीन भारत कली तो हमलों बनाए धू तंत्रता दीवस। उसके जब परस लगाए थे कौन लगाए थे कि चंदर बैनिर कि उन्होंने गिडी के कहकya लगा ये ते आवहर साधीन भारत सिर्शक के क्या लगाएं थे परचे लगाएं थे परचा चिपका दिया था तो वैसे हम लोग राची में पढ़ेंगे ओके लगाएंगे राची लगाएंगे हम लोग राची हम लोग का में हेडिंग क्या था कि बंगाल विभाजन के समय या उस टाइम पिरियेड में 1905 से लेकर 1907 जब तक महात्मा गांधी जी नहीं आते महात्मा गांधी जी का इंट्रे नहीं होता है उत्व दोरान किस तरह से आंदोलन चल रहा था तो लिखिए कि बंगाल विभाज विभाजन के समय गनेश चंद्रघोष ने बंगाल विभाजन के समय गनेश चंद्रघोष नाम या दखना है बहुत इंपोर्टेंट इस बंगाल विभाजन के समय क्या नाम या दखना है गनेश चंद्रघोष ने राची में बंगाल वजन के समय गनेश चंद्रघोस ने राची में गनेश चंद्रघोस ने राची में आंदोलन का नित्रित्तो क्या था गनेश चंद्र घोष ने राची में किसका नित्रित्तो क्या था अंदोलन का नित्रित्तो क्या था याद रहेगा सही है हेमंदर नाध घोष का संबंद कहां से था चलो ठीक है हम लोग क्या लिखें कि गनेश चंद्रव घोष ने राची में आंदोलन का नित्रित्तु क्या था कब बंगाल विभाजन के समय कि समय बंगाल विभाजन के समय अगला पॉइंट लिखेंगे लिखें कि हावडा के हावडा के बेलूर मट कलकत्ता में है बेलूर मट के क्रांतिकारी हावडा के बेलूर मट के क्रांतिकारी कहां के क्रांतिकारी बेलूर मट हावडा के बेलूर मट के क्रांतिकारी और क्रांतिकारी का नाम क्या है सचिंद्रनात सेन हावडा के बेलूर मट के क्रांतिकारी इनका नाम लिखिए सचिंद्रनात सेन हावला के बिलूर मट के क्रांतिकारी सचिंद्र सचिंद्र ऐसी होगा ना सचिंद्रनाथ सेन हाँ सेन टाइटल है हाँ बेंगोली में टाइटल होता है सेन सचिंद्रनाथ सेन सचिंद्रनाथ सेन इसे हमारा मित्र है अमर नाथ सेन, है ना, तो टाइटल होता है, सचिंद्र नाथ सेन, चलिकेंगे हम लोग, राची के, राची के, डोरंडा में, कहाँ पर डोरंडा, राची के डोरंडा में, लंबे समय तक छिपे हुए थे, कौन, सचिंद्र ना, सेन, कहाँ के थे, हावडा के, बेलूर मट, क्रांथी कारी, सचिंद्र ना, सेन, लिखे, अगला पण दिखे, लिखे, हेमंत कुमार बोश, हेमंत कुमार बोश, जिन्हें, बोश, जिन्हें, बोश, घोस नहीं, बोश, जिन्हें, बोश, बोश, वास द्रे बोश बोश बहला, हेमंत कुमार बोश, जिनने अंग्रेज बागी घोसित कर दिये थे बागी मतलब क्या होता है भगावत करने वाला भगोड़ा बागी घोसित कर दिये थे वह स्वेंब वह स्वेंब राची में छिपकर रहा करते थे वह स्वेंब कहां छिपकर रहा करते थे राची में छिपकर रहा करते थे, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, हेमंद्र कुमार बोश, हेमंद्र कुमार बोश, जिनने कहा छिपा दिया गया था, अंग्रेजों ने, बागी खोशित क्या था, वो राची में छिपकर रहा करते थे, देशेर कथा कौन लिखा था देशेर कथा और तिलकेर मुकद्दमा ये दुनों किताब कौन लिखा था जल्ली से लाश्ट क्लास में पढ़ाये थे शकाराम गनेश देवसकर कहां के रहने वाले थे देवघर के है ना देसेर कथा और तिलकेर मुकद्दमा ये दोनों किताब कौन लिखा सखाराम गनेश देवसकर ओके चलिए एक बात और जो बहुत करदकेर अब अब यह तो को लगता है कि मतलब आपको अनुस्ट है क्यों है ऐसाओ ये सी से गवर्मेंट से विध्यार्थियों का भरोसा उड़िया है ना जाने कितना बार डेट निकाला कितना बार बोला अग्यने एकजाम ना तो हुआ ना कुछ हो रहा है तो इसके विरोध में पहले हम लोग ट्विटर केंपलेंट जलाएं थे अब क्या है पुतला दहन और उसके बाद मुख्यमंत्री आवाज घे रहा हूं तो आप लोग को भी बढ़ चड़कर हिस्सा लेना है और जो लोग ओनलाइन से जुड़ेंगे अपना अपना जिला मुख्याले में जरूर पहुंची और चात्रेक्ता का एक दम आप लोग क्या कीजिए प्रदर्शन कीजिए चात्रेक्ता भी तो है ऐसे देखा जाए तो जहारकर्ण में लगबग हम लोग पांच से छे लाख स्टूडेंट है सुचो छे लाख स्टूडेंट के लिए सरकार को डर होना चाहिए कि नहीं छे लाख स्टूडेंट खुद दो भोड़ देंगे ही सब 8 साल से उपर हैं हम लोग और हमारे साथ हमारा पुरा परिवार है अच्छे लाख में से हम हर परिवार में पांच भी मिंबर काउंट करे कि इंदे माता पीता भाई भाय मिला कर पांच भी मिंबर काउंट करें तो हम लोग 30 लाख है तो 30 लाख लोग जिधर चाहेंगे उसवर सरकार बना सकते है हम लोग को serious ली नहीं ले रहा है इतना टालते जा रहा है इसका एक कारण हम ही लोग है कि हम लोग खुद जागरूग नहीं है इसलिए सरकार को बताना है कि भाईया हम लोग कम नहीं है 30 लाख है और अगर हम लोग चाहें तो आपका वोटिंग एक दिन में आपको अर्ष से कहां ला देंगे फर्स में ला देंगे कल तक आप मुख्यमंत्री हैं अगला ही दिन आप क्या हुएगा चफरासी भी नहीं रहिएगा कोई गवर्मेंट पोछ तो है नहीं आप सर्वेंट हैं आपको चुनके भेजे ना तो आप MLA जीतिएगा खुद का सीड़ भी हार जाहिएगा अपने आप अर्स से खाएगा फर या पुतलाधन वाला कारेकरम ओके किसी भी चीज में पिशे नहीं हटना है आपके यह हक की लड़ाई है ठीक ना खैर ओन्लाइन वाले लोग बहुत सारे लोग होते हैं जो कि वह सोचल मीडिया में कमेंट करते हैं वह लोग कम से कम पार्टिसिपेट जरूर कीजिए तोसल करेंगे तो यह न होना चाहिए खुद लड़ना होगा है उससा तरह लोग को तो अज़ादी की बात अंधोलन किया इसी तरह से हम लोग को भी क्या करना है अलग अलग जगा से आंदोलन करना है मसमझ मारा है चलिए प्राची हो गया अब हम लोग लिखेंगे सिंग्भूम छेत्र कौन सा चेत्र सिंग्भूम छेत्र सिंग्भूम छेत्र को पूरी सामा उस समय की बात तो मोग कोलहान भी कह सकते हैं ना उस समय के वर्ड हम उसकते हैं को लिए सिंग्हुम के अगला पॉयंट में उसी में सिंग्हुम के जंसेद पूर सिंग्भूम के जमसेदपूर और चाइवासा छेत्र में सिंग्भूम के मेनली क्यालिग्राम लोग जमसेदपूर सिंग्भूम के जमसेदपूर और चाइवासा छेत्र में जमसेद पूर और किस चेत्र में? चायवासा चेत्र में सिंगभुम के जमसेद पूर और चायवासा चेत्र में बंगाल के क्रांथिकारी चैवासा छेत्र में बंगाल के क्रांतिकारी लगातार क्रांतिकारी गतिविधियों का प्रचार प्रशार करते थे बंगाल से आकर क्रांतिकारी सिंग्भुम चेत्र में क्या करते थे लगातार आंदोलन का प्रचार प्रशार करते थे अगला पॉइंट लिखेंगे लिखेंगे प्रमुख क्रांतिकारियों में अगला पॉइंट देकर प्रमुख क्रांतिकारियों में दुर्गादास बैनर जी एवं प्रमुख क्रांतिकारियों में क्या लिखना है दुर्गादास बैनर जी एवं सुरेंदर कुमार राय एवं सुरेंदर कुमार राय नाम सुन के रखना एक्जाम में पूछेगा इनका संबन्द किस छेत्र से है सिण्ग्भुम चेत्र से तो प्रमुक्रांतिकारी दुइद्गादास वैनरजी एवं सुरेंद्र कुमार राई ताटा कंपपणी में जो अब ही टाटा इस्टिल बन गया है ताटा कंपणी में पारिय रत क्शि मतलब यह कंपणी में काम भी करते थे के टाटा कंपणी में कारे रथ थे से का कहारे करते थे लिंगे अगला पेंट लिखेंगे जल्दी से कि ग्रिंद्रनाथ मुखरजी हां ग्रिंद्रनाथ मुखरजी ग्रिंद्रनाथ मुखरजी इनके भाई भी थे यहां पर दुनों नाम दिखाएंगे आप लोग को दिखिए ग्रिंद्रनाथ मुखरजी मुखर जी जो टाटा कमपणी के वर्कर थे ग्रिंद्रनाथ मुखर जी जो टाटा कमपणी के वर्कर थे वर्कर मतलब क्या लिए करमचारी थे टाटा कमपणी के करमचारी थे इन्होंने गोशना की इन्होंने 1908 में इन्होंने 1908 में ग्रिंद्रनाथ मुखर जी जो टाटा कंपणी के कर्मचारी थे इन्होंने 1908 इस भी में बहुत इंपोर्टेंट वी वी आई इंपोर्टेंट पॉइंट है ग्रिंद्रनाथ मुखर जी जो टाटा कंपणी के कर्मचारी थे इन्होंने 1908 में निउयोर्क से यह घोषना की नियु यॉर्क से यह घोशना की नियु यॉर्क से क्या किये यह घोशना किये इन्होंने नियु यॉर्क से यह घोशना की कौन गिरिंद्रनात मुखर जी जो ताटा कंपणी के क्या थे करमचारी थे इन्होंने नियु यॉर्क से यह घोशना की कि क्या गोशना क्या लिखिए कि रख्त रंजित क्रांती से ही भारत को स्वतंत्र कराया जा सकता है क्या लिखने हम लोग रख्त रंजित क्रांती से ही किस क्रांती से रक्ष्ट रंजित क्रांती से ही भारत को भारत को स्वतंत्र किया जा सकता है क्या स्वतंत्र कराया जा सकता है किया जा सकता है या फिर कराया जा सकता है एक ही बात है कि याद रहेगा बहुत सूपर इंपोर्टेंट पॉइंट आप लोगो लिखा रहे वाला वेरी वेरी इंपोर्टेंट गिरिंदरनाथ मुखर जी जो नियू और कमेट काटा कंपनी के क्या थे कारचारी थे उन्होंने नियू और से घोष्कना किया कि रक्तर रं अब यहां पहें साथ में हाँ आट में घोष्णा कर रहे है कर्मचारी है यह अ बिना कर्मचारी कि कोई फॉर्म पर इसता अपना होगा नहीं होगा ना कोई भी वर्क्स चालू करना है क्या चाहिए करमचारी तो चाहिए फश्वाय तुबंस महाया तो 180 में नियूर्ट से आप लोग मनाना नहीं है उसको सील भी करना में आप स्वतंत्र रहें तो हर चीज से स्वतंत्र है है लेकिन रूल इंड़िचन के साथ अब ऐसाद भी करना कि सर तो बोले साथ बजी आ जाना सर्च सुतंत्त कैसे हुआ भाइख क्योंकि वह आपके क्या लिए फाइट जरूरी के लिए है कि आपको एक टाइम के बाद आले के रहा जरूरत पड़े तो हम आठ बजे भी निकल सके बिना किसी डर के वो क्या होना चाहिए आजादी होना चाहिए बसमझे माया पढ़ने के लिए आपका टाइम कर दिय लड़कें लड़किय। दोनों को बता होना चाहिए कि अगर हम वहान सवतंत्र है तो सामने वाला भी स्वतंत्र है और दोनों अपने मर्यादाओं के साथ चले कि दरना नहीं है कि आपके पास क्या है आजादी है तावी का मत होगा अभी कभी कभी आप देख़ेगा खुद अपने आसपास को मेसूस किभी इस्क मेली सिखता हो से जकड़ी यह सिंपल सा बात है घर को बराबरी से लगता है कि केबल आप गर्स को न सिखाईये अपने घर के लड़कों को सिखाईयों है अगर है और वो सीख जाएंगे कि वो मिकी किसी के भाय है शे इसके ड़र साप अंदर बैठे हूए यह तो किसी की खाई है तो भी आप घर में रहो साथ बात कहां घूम रहे हो या का मैं बाहर घूमने का लड़कों से भी सबाल पुछना चाहिए ना आजादी आएगा आगे जाकर आप लोग भी गारजन बनिएगा इसको याद रखना है जब आपके भी बेटे बेटी होंगे होंगे ही तो उनको जरूर पुछे का भईया साथ ब विद्रो बढ़ रहे हैं कि 1765 में आया अंगलेच सरसट में ठाल विद्रो कर दिये अभी भी आजादी मिला चले जा रहे हैं ना कंटीन्यू है और 1947 में क्या हो जाएंगे तो आजादी मिलेगा तो जरूर बस लेकिन धीरिये-धरिये प्रोसेस में क्या रहना है आगे लिखिए अगला पॉइंट लिखिए लिखिए कि सिंग्भूम चेत्र से सिंग्भूम चेत्र से लोगों को खास तोर पे युवाओं को सिंग्भूम चेत्र से युवाओं को जागरू करने के लिए युवाओं को जागरू करने के लिए युवाओं को क्या करने के लिए युवाओं को क्या करने के लिए जागरू करने के लिए आनंद कमल चक्रवर्ती, नाम लिखे, आनंद कमल चक्रवर्ती, क्या नाम लिखना है, आनंद कमल चक्रवर्ती आनंद कमल चक्रवर्ती, चाईवासा से, कहां से, चाईवासा से, चाईवासा से, क्रांती कारी पत्री का, मतलब जिसमें क्रांती को लेकर लेक लिखा जाता है, क्रांती कारी पत्री का, हमें एकजिन, क्रांती कारी पत्री का कहने का मतलब क्या हो गिया, मैगजिन, क्रांती कारी पत्री का, पत्री का का नाम है तरून सक्ती, क्रांती कारी पत्री का तरून सक्ती, प्रकासित करते थे, सूपर इंपोर्टन्ट प् basil है ये बहरा हैं कि वरी वरे इंपोर्टन्ट की आंनद कमल्चकरवर्ति चाइवासा चेत्र से ऑगहों को क्या करने के लिए जाघ्रों करने के लिए करांति कारी पत्रिका प्रकासित करते थे उस पत्रिका का नाम क्या है तरून सक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् क्रांतिकारी सुधान्सू रंजन बैनरजी क्रांतिकारी सुधान्सू रंजन बैनरजी क्रांतिकारी क्या लिखेंगे हम लोग सुधान्सू रंजन बैनरजी क्रांतिकारी सुधान्सू रंजन बैनरजी कलकत्ता के अलीपूर अलीपूर बमकान वताये थे लिखेंगे कलकत्ता के अलीपूर जेल से छूटकर कलकत्ता के अलीपूर जेल से छूटकर या भाग कर कलकत्ता के अलीपूर जेल से छूटकर सिंग्भूम के अलिपूर जेल से चुट कर क्या लिखना है सिंग्भूम के सोनुवा गाउं कौन सा गाउं सोनुवा गाउं में निवास करते थे सुधान्सु रंजन बैनर जी जो के क्रांति कारी थे वो अलिपूर जेल से चुट कर किस गाउं में निवास कर रहे थे सोनुवा गाउं में निवास कर रहे थे याद रहेगा अलिपूर जेल से चूट कर सोनुवा गाउं में क्या करते थे निवास करते थे कौन क्रांतिकारी सुदांसु चंद्र बैनेर शुरी सुदांसु रंजन बैनेर जी ओके चलिए वेक प गया बिहार में है गया में राजनेतिक दकेती के मामले में गया में राजनेतिक दकेती के मामले में राजनेतिक दकेती के मामले में गया में राजनेतिक दकेती के मामले में 18 लोगों को गिरबतार कर उन उपर मुकद्दमा चलाया गया 18 लोगों को गरबतार कर उन उपर क्या चलाया गया 18 लोगों को गरबतार कर क्या चलाया गया उन पर केस चलाया गया इनमे इस 18 लोगों में इनमे पलामू के दो क्रांती कारी पलामू के दो क्रांतिकारी कहां के पलामू को अंटलाइन करेंगे इनमें पलामू के दो क्रांतिकारी परमनात मुखरजी पलामू के दो क्रांतिकारी कहां के लिख रहे हम लोग पलामू पलामू के दो क्रांतिकारी पहला नाम परमनात मुखर जी परमनात एबं एबं गनेश प्रशाद बर्मा थे गनेश प्रशाद बर्मा थे मुकदमा चलाया किस मामले में तो गया में हुए डकेती के मामले में मस्मझ मारा है तो गया में हुए राजनितिक डकेती के मामले में 18 लोगों को गरबतार किया गया और उनमें से पलामू के भी दो थे एक परमनात मुखर जी और गनेश प्रशाद मनना जैसे दा ग्रेट डे कि दुमकाजिले से कौन थे कल ही पढ़ाएं हैं कल नहीं परसो दा ग्रेट डेलाइट रोवरी रोडडा आम्स एक्ट उनमें दो वैक्तियों का नाम लिखाएं थे किनका किनका नाम लिखाएं थे बैदनाथ विष्वास और प्रभु दयाल हिम्मत सिंग्ग तो पुला नाम क्या याद करने बोले थे प्रभु दयाल हिम्मत सिंग्ग याद रखना है भुलना नहीं है करके पढ़ना है परमनात मुखरजी और गरेश परशात बर्वा का संबन कहा से है पलामू से है कहा से है पलामू से चलिए अगला पॉइंट चलते हैं लोग लिखिए ल misin अब हम लोग सीथा लिखेंगे मौलाना लगाई अगला पॉइंट लगाई अवाई मौलना अभूल कलाम अजाद के वारेमें मौछ पॉइंट लिख लेते हैं उनसे सम्मंदीत दो तिन पॉइंट आपको जारखंड में याद रखना है इनके बारे में मौलाना अबूल कलाम अजाद कि यह जांची में जो मद्रासा इस्थापित क्या गया इन्हों नहीं किया था तो लिखिये मौलाना अबूल कलाम अजाद हिस्ट्री में आप लोग इनके वारे में डिटेल्स में पढ़िएगा हम केवल जारखंड के परिपेक्ष में जो बाते हैं वो आपको लिखा दे रहे हैं हना मौलाना अबूल क्रांतिकारी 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 समाचार पत्र क्रांतिकारी समाचार पत्र अलबे लाग क्रांतिकारी समाचार पत्र अलबे लाग क्रांतिकारी समाचार पत्र अलबे लाग अल्वे लाग इनका अपना प्रेश था अल्वे लाग प्रेश इसे प्रभात खवर दैनिक जागरन है ना उसी क्रांतिकारी समाचार पत्र के नाम क्या था अल्वे लाग रांतिकारी समाचार पत्र अलवे लाग के प्रकासन के कारण अबूल कलाम अजाद को अबूल कलाम अजाद को ब्रिटिस सरकार ने के कारण अबूल कलाम अजाद को ब्रिटिस सरकार ने नजर बंद किया था क्या किया था नजर बंद किया था ब्रिटिस सरकार ने नजर बंद किया था कांतिकारी समाचार पत्र अलबे लाग के प्रकासन के कारण ब्रिटिस सरकार ने अबूल कलाम अजात को क्या किया था नजरबंद किया था बस समझ माया नजरबंद मतलब किसी छेत्र में आपको रख देगा और आप पर निगरानी रखा जाएगा तो नजरबंद कहा थे राची में नजरबंद थे जब उनको नजरबंद किया गया तो वो कहां चुना राची को चुना याद रहेगा तो लिखे अगला पॉइंट कि इसी दौरान मतलब नजरबंदी के दौरान नजरबंदी के दौरान नजरबंदी के दौरान मौलाना अबूल कलाम अजात 31 मार्च 1916 से 31 दिसंबर 31 मार्च 1916 से 31 दिसंबर 1910 से तक राची में नजरवंद रहे तीन साल का टेनियूर लगवक 31 मार्च 1916 से 31 मार्च 1916 तक कहा नजरवंद रहे राची में नजरवंद रहे यस हमारा देश जब अजात हो जाएगा जब अंत्रीम गवर्मेंट बलेगा सरकार बनेगी उसमें बनेंगे लिखनी है नजरवंद मतलब निगरानी में रहना किसी का नजरवंद का सिंपल सा मतलब याद रखना है किसी के निगरानी में रहना ओके याद रहेगा हाँ बुलो राची में नजरवंद रहे कहा पे रहे राची में या राची में इनको नजरबंद रखा गया कि अंडलाइन करेंगे राची और इस तिथी को 31 मार्च 1916 से 31 सम्बर 1929 तक लेकिन कहा जाता है कि यह 31 मार्च को यहां नहीं पहुंचे थे इनको पहुंचने में कुछ समय लग गया था पांच अप्रेल को वह राची आये थे पर हम हाँ पांच अप्रेल कि मत रिखिए याप डेट याद देखिए काफी है कि इनको सजा हुआ था कि राची में आपको नजरबंद करके रखा जाएगा कब से कब तक 31 मार्च से 31 जंबर तक लेकिन भाइया अभी के समय में आपको सब कुछ टाइम पर होता है 1916 में हर जगा इतना कुछ टाइम पर जरूरी नहीं था त्रेन मगरा भी दिरे चला होगा तो उनको पहुंचने में समय लग दिया और कहा जाता है कि वह 31 मार्च को नहीं पांच अप्रेल को क्या हुए थे राची पहुंचे थे बस समझे माया अब इनके बारे में दो-तिन पॉइंट और लिखे अगला पॉइंट लिखे निकट निवास क्या करते थे तो कि कॉटेज लिया था पीट कॉटेज कहते हैं मुराबादी के निकट क्या करते थे निवास करते थे को क्या है लोग का जाता है कि कहा निवास करते थे तो मोरावादी के निकट पीट कोंटेज में क्या करते थे यह निवास करते थे कौन आ पाले पीट कोंटेज याद जहां पर आप लोग रोज सुबह सुबह दोड़ते हैं मुरावादी स्टेडियम इसी के आसपास कहीं पर वो पीट कोटेज में क्या करते थे निवास करते थे अगला पॉइंट लिखे इन से जुड़ा हुआ अगला पॉइंट लिख रहे हैं हम लोग लिखे कि इस दौरान इस दौरान अपर वाजात अपर वजार अपर वजार इस्टित कौन सा मस्जिद है अपर वजार में इनी के नाम पर बात में कर दिया गया साथ जामा मस्जिद ना अपर वजार इस्चित अपर वजार इस्टित मस्जिद में अपर बजार इस्थित मस्जिद में अबुल कलाम अजाद अबुल कलाम अजाद अबुल कलाम अजाद नमाज अधा क्या करते थे क्या अदा करते थे नमाज अदा क्या करते थे मस्जिद में ये क्या करते थे नमाज अदा करते थे ये इनके नाम पर कोलेज भी है बहुत कुछ बाद ने मनाया गिया चलिए अगला पॉईंट लिखिए कि इनोने, इनोने राची में, इनोने राची में, 1917 में, उनिस्सो सत्रमें, इनोने राची में, उनिस्सो सत्रह में अंजुमन इस्लामिया कब बात करें हम लोग अगस्ट नाइन्टीन सेवेंटीन उनिस्सो सत्रह में अंजुमन इस्लामिया अंजुमन इस्लामिया एवं मदर्शा मदर्शा इस्लामिया मदर्शा इस्लामिया की स्थापना की अंजुमन इस्लामिया एवं मदर्शा इस्लामिया की क्या-क्या किसने इस्थापना किया अबूल कलाम अजाद dishwasher ने याद रहेगा अंजुमन इस्लामिया एबं मदर्शा इसलियामिया की स्थापना की अगस्ट 1917 में लोग कहते कि इसको स्थापना करने के लिए उनको अपना अलबे लाग प्रेश को क्या करना पड़ा था बेचना पड़ा था पैसा चाहिए ना भाई यह तो नजरबंद है कुछ कमा नहीं र अलबे लाग अ प्रेश को क्या करना पड़ा था बेचना पड़ा था तो अन्जुमन इसलामिया और मदर्सा इस्लामिया की क्या की इस सापना की कब किया अगस्त उनिस्सो सत्र को किस ने किया अबूल कलाम अजाद ने अगला पॉइंट लिखिए कि नजरबंदी के दौरान नजरबंदी के दौरान इन्हें इन्हें राची में नजरबंदी के दौरान इन्हें राची में प्रती दिन थाना में जाकर हाजरी लगाना पड़ता था प्रती दिन थाना में जाकर क्या लगाना पड़ता था हाजरी लगाना पड़ता था हाजरी लगाना पड़ता था एक और घटना हुआ था उधर तूर्की हार जाता है तो ब्रिटिस इंडिया क्या मनाता जस्ट न मनाता है लेकिन उनके विरोध में हमारे राची में अबुल कलाम अजादी के कहने पर लोगों ने काला बिल्ला लगाकर क्या किया था विरोध किय पर नोट करके लिख लीजिए नोट डल के लिखे पुरा कहानिया आप लोगों को लिखना नहीं है नोट डल के लिखे कि अबुल कलाम अजाद के कहने पर अबुल कलाम अजाद के कहने पर राची वासियों ने राची वासियों ने काला बिल्ला लगाकर क्या लगाकर काला लोगों ने काला बिल्ला लगाकर अंग्रेजों का विरोध किया था क्यों किया था कि तुर्की वहां हार जाता तो अंग्रेज जस्न मना रहे थे तो उसके विरोध में अबुल कलाम के कहने पर लोगों ने क्या लगाकर विरोध किया था काला बिल्ला लगाकर तो यह लाइन और रहें तो बाकिकी हो याधी रहेगा कि तुर्की के विजय के कारण इस्ट-इंडिया कंपड़ी किया कर रहे थे जस्न मना रहे थे पर तो अबुलकलाम के कहने पर राची वाश्यों से पाला बिला लगा कर इनका विरोधि विल्ट किया महात्मा गांधि के नित्रित्यों में ही चलेगा असयों गांदूलन स्क्षें जाते हें को के पुरा कहानी ध्यक् highlighting में निन्यवात निमें से बहुत हो पर यहन्य Лशान आग पर औलम है के लिए धान ध्यारा जैंगा ऊक करूँ और में